नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको super nepiyar gars के बारे में बताने वाले हैं। ये जो ग्रास है बहुत ही काम का ग्रास है। अगर आप पशुपालक हैं और पशुपालन करते हैं तो इससे आपको हरे चारा का जो समस्या होता है उससे बिल्कुल मुक्ति मिल जाएगा। आप देख सकते हैं ग्रास को देखिए कि कितना हरा भरा है और इतना बड़ा अगर ग्रास है तो आपको लगता होगा कि बहुत ज़्यादा टाइम लग गया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। सिर्फ दो महीने में ये इतना बड़ा ग्रास तैयार हो चुका है। और इसकी अगर आप खेती करते हैं, सिर्फ एक कट्ठे में अगर आप इसकी खेती करते हैं तो चार से पाँच पशुओं के लिए चार से पाँच साल तक आप बिल्कुल फ्री हो जाएंगे हरा चारा के लिए। और ये बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। खाइए आप थोड़ा सा दूर से कि किस तरह से इसका जो है बीट तैयार हुआ है, एक बीट में कितना ज़्यादा ये हुआ है। देखिए इधर देखिए, नीचे दिखाइए ये कितना ज़्यादा एक ही बीट में कितना ज़्यादा ये फैला है। बिल्कुल इधर ये देखने वाली बात है, यहाँ दिखाइए, यहाँ पर देखिए किस तरह से ये बिल्कुल फैल चुका है और कितना मोटा मोटा है। तो बिल्कुल जैसे गन्ने की बुआई होती है उस तरह से आप इसकी बुआई करेंगे और एक बार कर देंगे ना तो हरा चारे का जो समस्या होता है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आप पशुपालन कर सकते हैं। छोटे से जगहों में मैंने इसकी खेती की थी ताकि आपको दिखा पाएँ, तो हमें बहुत ही अच्छा लगा और पशु भी इसे बड़े चाव से खाते हैं। इसको अगर आप कटिंग करके चारा के रूप में पशुओं को देते हैं तो बहुत ही चाव से वो इसे खाता है। और अगर आप इसके बारे में पहले से जानते थे या नहीं जानते थे वो भी चीज़ें हमें कमेंट करके बताइए। अगर आप अभी तक इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आप हमारी वीडियो को देख लिया, आपको जानकारी तो हो गई। और आपको कहाँ से मंगाना है, अगर आपके आसपास सुपर नेपियर उपलब्ध नहीं है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको उपलब्ध करा देंगे। लेकिन हम यही कहेंगे कि अगर आप एक पशुपालक हैं, किसान हैं, तो इसकी खेती आपको ज़रूर करना चाहिए। मैंने तो एक छोटे से स्तर पर इसकी बुआई की थी, लेकिन अब हमारी तैयारी है कि बड़े स्तर पर करीब तीन से चार कट्ठे में मैं इसकी बुआई करूंगा और अपने पशुओं को खिलाऊंगा। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस ग्रास के बारे में आपकी क्या राय है ये भी कमेंट करके बताएं, क्योंकि अभी तक आपने जितने प्रकार के ग्रास भी देखे होंगे इतने ज़्यादा तेज़ी से ग्रोथ कोई नहीं करता और कम से कम चार से पाँच साल तक हरे चारे की समस्या तो कोई आपको दूर नहीं करेगा। उसके लिए आपको सुपर नेपियर ही लगाना होगा। तो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।